Hello, welcome to all. फिर से स्वागत है इस शानदार सीरीज में आप सभी का। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सीरीज आप एंजॉय कर रहे होंगे और आपका बहुत बहुत फ़ायदा हो रहा होगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं आज जो क्वेश्चन करना है हमें, ये क्वेश्चन मिल चुका है आप लोगों को। ठीक है, आइए देखते हैं ये जो क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन एक पैराग्राफ रूप में है, ध्यान दीजिएगा। इसके दो पार्ट हैं, इन दोनों को हम सॉल्व करेंगे। देखिए consider Y D S C arrangement shown, ये एक यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है। The screen in the arrangement start accelerating from rest in the positive x direction with acceleration a equal to K T at time t equal to. Screen जो है वो दूर जा रही है equal to K T. Solve किया है आप लोगों को, कहानी पता ही है। K constant, T is the time. ठीक है ना भाई, ये डायग्राम सबको दिख ही रहा है। अब इसमें पूछा क्या है हम उस पर चलते हैं। तो हमसे ये पूछा है कि rate of change of fringe width for the fringe pattern on the screen varies with time as. ठीक है भाई, फ्रिंज विड्थ का रेट ऑफ चेंज पूछा है और ग्राफिकल पूछा है, सबसे बड़ी बात ये है, आंसर नहीं पूछा कि वैल्यू क्या है, ग्राफ बताओ, है ना। तो जब भी हो ग्राफ तो भाई क्या देखो बच्चों यही होता है, आईआईटी जब भी इजी क्वेश्चन पूछता है उसको थोड़ा सा टफ करना होता है ना, तो दो काम करता है, या तो वो थ्री डी में दे देगा क्वेश्चन को, या फिर उसको कोशिश करेगा ग्राफ फॉर्मेट में ले आता है, है ना। तो हमने भी यही कोशिश की है कि इस क्वेश्चन को हम ग्राफ फॉर्मेट में रख लेते हैं। ठीक है, और ग्राफ से डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आपने मैथ्स में भी थोड़े बहुत ग्राफ प्रैक्टिस किए होंगे तो बड़ा आसान होता है, ध्यान रखिएगा। थोड़ी ग्राफ की प्रैक्टिस कीजिए, डर निकाल दीजिए ग्राफ का, प्रैक्टिस करेंगे तो डर मिट जाएगा, है ना। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं बनाना। फ्रिंज विड्थ का रेट ऑफ चेंज हमसे पूछा है, तो जरा देखते हैं बच्चों। तो देखिए हम ये मानते हैं कि थोड़ा आगे चलेगा मान लो, तो किसी भी समय अगर हम देखें तो स्क्रीन अगर यहाँ आ गई, हमने ये डिस्टेंस ले लिया लेट से एक्स, है ना। तो एक्स अगर ये डिस्टेंस चला और ये जो रेट ऑफ चेंज की हम बात करते हैं यहाँ पे a equal to K T बोला है हमको, तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर सॉल्व करना है इसको, ये हमने एक्स बता दिया। तो ये जो किसी भी इंस्टेंट का डिस्टेंस हो जाएगा इसको हम डी डैश बोल देंगे। दिस इज द डिस्टेंस, किसी भी इंस्टेंट पे स्लिट वाले प्लेन का और स्क्रीन वाले प्लेन का डिस्टेंस होगा। ठीक है, तो आइए चलें देखते हैं इसको। A equal to K T दिया है, सबसे पहले हम वेलोसिटी की ही बात कर लेते हैं। तो जब वेलोसिटी आएगी हमारी we x की बात करेंगे तो ये integration of A D T आ जाएगी। ए जो है हमारे पास हमें दिया है बच्चों के टी, ठीक है, तो ये आ जाएगा डी टी, है ना। और इनिशियली क्या बोला था, रेस्ट से स्टार्ट हुआ है, यानी कि अगर हम इसे लिखें तो जीरो से टी टाइम पे बात करेंगे, इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी तो we x ही निकल के आएगा, तो we x जो हमारे पास आ जाएगा that is K T square by two. अरे क्लियर है। अब हम फ्रिंज विड्थ लिखना चाह रहे हैं, तो देखिए हम क्या करने वाले हैं। फ्रिंज विड्थ के लिए अगर हम चलें तो ये वाला पूरा डिस्टेंस हमें डी डैश लेना पड़ेगा, बाकी सभी चीज़ें तो फिक्स है। तो आइए देखते हैं। तो हम ये लिख रहे हैं कि देखो भाई बीटा जो है, बीटा को फ्रिंज विड्थ लिखा जाता है। फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला होता है लैम्डा कैपिटल डी, यानी यहाँ पे डी डैश बन जाएगा हमारा अपॉन स्मॉल डी। ठीक है, तो ये बन गया, ध्यान दें, है ना। अब मैं इसको लिख रहा हूँ और डी डैश की मैं बात करता हूँ तो मैं थोड़ी देर यहाँ लिख लेता हूँ। देखो डी डैश हमारा क्या था, मैंने आपसे कहा था कि डी प्लस एक्स था। क्लियर। अगर हमें डिफ्रेंशिएट करना है तो मुझसे पूछा है भाई d beta by D T, तो देखो भाई यहाँ से क्या होगा, लैम्डा बाय डी तो कांस्टेंट है, डी डैश का रेट ऑफ चेंज निकालना है मुझे, तो मुझे यहाँ लिखना पड़ेगा d by D T of D dash.
ठीक है, वो वहाँ दिख रहा है हमको, कर लें यहाँ डिफरेंशिएशन। तो यहाँ पर मेरे पास d by d t of d dash, इसका डिफरेंशिएशन कांस्टेंट है तो सिर्फ और सिर्फ आएगा बच्चों d x by d t. D x by d t का मतलब यही जो we x हम फाइंड करके लाएं स्क्रीन की जो एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी है, यानी ये क्या बन जाएगा सीधे सीधे के टी स्क्वायर बाय टू। अरे पुट कर दें तो देखिए ये हमारे पास निकल के आएगा कि lambda by d multiplied by K T square by two. तो आप देख पाएंगे इसको अगर हम rate of change of fringe width कह रहे हैं, मतलब इसी को जो आर लिखा है इन्होंने कैपिटल आर में इसको लिख देता हूं, तो आप देख पाएंगे कि ये जो है फंक्शन ऑफ टी स्क्वायर है, R proportional to T square. तो भाई देखो बन गया ना फंक्शन, अब बहुत आसान है। ये क्या होता है, y proportional to x square वाला फॉर्मेट है, पैराबोलिक इक्वेशन आएगी। और यहाँ अगर हम देखें तो बिल्कुल सी वाला जो ऑप्शन है ये हमारा सही ऑप्शन होगा। क्लियर है, है ना? आइए देख लेते हैं। यस बच्चों देखिए ये आंसर बिल्कुल सही आंसर है। तो इस तरीके से ग्राफिकल भी आ जाए तो हमें डरना नहीं है, ठीक है। आइए अब चलते हैं इसके एक और पार्ट को सॉल्व करने। थोड़ा सा we x ध्यान रख लीजिएगा, के टी स्क्वायर बाई टू है, ये काम आने वाला है। देखो क्वेश्चन वही है एज it is, ठीक है। अब हमसे जो पूछा है, ये पूछा है velocity of nth maxima above O at any time t in the ground frame is. मुझे पूरी उम्मीद है आप लोगों ने इसे बढ़िया से ट्राई किया होगा, है ना। तो देखें बच्चों यहाँ पर हमें मैक्सिमा की जो स्पीड पूछी है ना, तो यहाँ पर मान लीजिए ये एनथ मैक्सिमा बन रहा होगा और इसके लिए यह वाला जो डिस्टेंस होगा this will be y, ठीक है। अब देखो इसके पास दो वेलोसिटी आएगी, क्योंकि y जो रेट ऑफ चेंज आएगा वो तो आएगा ही सही, ये स्क्रीन भी मूव कर रही है, तो x की वेलोसिटी तो सेम रहेगी जो स्क्रीन की है, ये तो साफ साफ बात समझ में आ गई होगी। अब हमें जो फाइंड करना है वो ये y वाली वेलोसिटी को फाइंड करना है, क्लियर। तो अब मैं इसे फाइंड करने जा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। तो ये जो वेलोसिटी ऑफ एनथ मैक्सिमा है जो हमसे वेक्टर v पूछा है, इसमें देखिए मैं दो बातें लिख रहा हूँ। X कंपोनेंट तो वही रहेगा, यानी कि इसे मैं लिख रहा हूँ कि ये तो vx ही रहेगा आई कैप में, प्लस ये जो vy जो रहेगा j कैप में, इसको हम फाइंड करने जा रहे हैं, ठीक है भाई, ठीक। Y को अगर हम लिखें तो देखो y, y is the position of nth maxima, तो हम जानते हैं y क्या होता है, y is the position of nth maxima, यानी n लैम्डा d, d यहाँ पर अपना कैपिटल D डैश है, ध्यान दीजिएगा, अपॉइंट d। अरे ये फॉर्मूला सबको याद ही होगा, है ना, तो ये हमें पता होना चाहिए। अब वेलोसिटी वी वाई जो है, देखो वी वाई क्या होगा, ये y का रेट ऑफ चेंज, मतलब हम सीधे सीधे जानते हैं कि वी वाई को हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, d y by d t, अरे rate of change of y, ठीक है। तो यहाँ पर जब हमें वेलोसिटी पूछी है, वी वाई चाहिए, तो बच्चों देखिए सीधे सीधे वी वाई है तो इसका डिफरेंशिएशन कर दें, y को टाइम के साथ साथ डिफरेंशिएट कर दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर फिर हमारे पास आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा, n लैम्डा बाय डी और d डैश, यानी d बाय डी टी लिख देता हूँ मैं यहाँ पर d डैश। अरे याद है ये हमें हमने फाइंड किया भी हुआ है, है ना। मैं फिर से यहाँ लिख देता हूँ कि d डैश जो था हमारा वो था d प्लस एक्स, और हमने जब डिफरेंशिएट किया था इसको तो हमारे पास क्या आ गया था, इसको d डैश लिख लें, ये जीरो हो गया था, that is d x by d t.
And this is V X और ये हमारा था K T square by two. अरे ठीक है, तो लिख देते हैं अभी एक बार मैं यहाँ वी एक्स है तो वी एक्स ही इसको लिख देता हूँ, बाद में हम वैल्यू पुट कर देंगे। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ कि ये होगा N lambda by D into V X, ठीक है। चलिए लिखते हैं, तो देयरफॉर वेक्टर वी जो हमें चाहिए सब्सटीट्यूट कर देते हैं वैल्यू। आप देखेंगे दोनों में वी एक्स वी एक्स आ रहा है तो वी एक्स को कॉमन ले लें तो मेरे पास आ जाएगा that is V X common, ये वाई है ये एक्स कंपोनेंट है, तो यहाँ पर बच जाएगा कुछ नहीं है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बचा है यहाँ आई कैप प्लस यहाँ बच गया बच्चों एन लैम्डा बाय डी और जे कैप, ठीक है। पर यहाँ पर आप देखें K T square by two आ रहा है, यानी वी एक्स की वैल्यू रखने को बोल रहे हैं तो रख देते हैं। तो यहाँ हमारे पास आएगा देखिए K T square by two और ये आएगा I cap plus N lambda by D J cap, ठीक है। This will be the net velocity vector. आइए देखते हैं कौन सा मैच कर रहा है। K T square by two तो इन दोनों में ही आ रहा है। अब इसमें देख लेते हैं आई केवल है और जे में एन लैम्डा बाई डी, यानी ए वाला ऑप्शन मुझे मैच करता हुआ दिख रहा है, तो ए ही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। आइए मैच कर लेते हैं। यस बच्चों, ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ए है। तो देखा आपने क्वेश्चन जो है कैसे ट्विस्ट किए जाते हैं। JEE Advanced इसी तरीके से इन क्वेश्चंस को ट्विस्ट करेगा, बहुत ज़्यादा उटपटांग नहीं देगा, पर कहीं ना कहीं कॉन्सेप्चुअल आप देखिए क्या यूज़ किया है, इतना ब्यूटीफुली इसको यूज़ किया गया है कि एक्स में भी निकालो वाई में भी निकालो। आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत पसंद आया होगा और कई लोगों को बढ़िया सी लर्निंग इस क्वेश्चन में मिली होगी। तो बच्चों इसी तरीके से जो क्वेश्चन और मिलते जाएंगे वो आपका फ़ायदा कराते ही जाएंगे। मुझे पूरा भरोसा है आप सभी को इस सीरीज से बहुत बहुत फ़ायदा हो रहा होगा। तो बच्चों हमेशा की तरह अब आपके पास कल का यानी कि नेक्स्ट Brainstorm क्वेश्चन आ रहा है। अब इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, क्वेश्चन तो अभी शो हो जाएगा, इसके बाद अब आपको उसे सॉल्व करके रखना है। नेक्स्ट यानी कल जब ये क्वेश्चन सॉल्व कराया जाएगा उसके पहले जरूर आप इसे सॉल्व करके रख लें, फिर आप मैच करें कि जो आपने सॉल्व किया है क्या वो सही है, ठीक है। तो बड़ा मजा आएगा, ये सीरीज बहुत शानदार है, आपको मजा आ ही रहा होगा, तो एंजॉय कीजिए बच्चों, ठीक है, और बिल्कुल ईमानदारी से लगे रहिए। तो इसके बाद है आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन।